एक साथ उठी छे अर्थिया विधायक मुली भवरा भी हुए अंतिम यात्रा में शामिल पाच किलोमीटर तक यात्रा विधायक ने अंतिम यात्रा में शामिल होने के बाद छे मृतकों के घरगर जाकर की शोक समय नवै अंतिम यात्रा में बड़ी संक्या में रहे लोग मौजूद बेडा खाल के पापडा खाल में छे मृतकों का अंतिम जन्सका घर की महिलाओं का रो रोकर हुआ बुरा हाल बेडा खाल गाउं में सरकारी अस्पताल की डॉक्टर भी जरूरी सुविधाओं के साथ रहे मौजूद राजस्तान की बूंदी में हुए भीशे राजसे के बाद शवो को बेडा खाल लाया गया जहां उनका अंतिम संसकार किया गया शेतर में इस घटना के बाद एक उदासीन माहोल चा गया है यह शेतर की एक दुखत सबसे बड़ी घटना थी परिवार जनों का रोडो कर बुरा हाल हो गया है महीं शेतर के लोगों पर भी घटना का सर हुआ है अंतिम यात्र में जन सेलाब उमणा वहीं शेतर के विदायक मुली भवरा अंतिम यात्र में शामल हुए विदायक भवरा ने परिवार के लोगों को सांतुना दी और हर प्रकार से सहीयोग करनी को कहा है और काय कि दुखद खड़ी में हम सभी परिवार जनुब साथ हैं चेत्र में एक बड़ी दुखद घटना हो गई है आप क्या कहेंगे ये चेत्र के साथ साथ पुरेश प्रदेश में ये एक घटना है और उन परिवारों के प्रती जिनके फुत्रों ने अपने प्राहन क्यागे हैं उनको हम मद्वदेश शासन की और से और विभिन्न योजनाओ के आद माध्यम से उनके परिवार को लावानवीद भी करेंगे इस पीडा जो है पीडा के लिए मैं बागली मद्वदान सबाच छेतर के सभी मद्वदातां की और से उन परिवारों को स्रद्धान सुमन आतित करता हूँ और अविश्य में इस प्रकार की गटना नहीं हो और अधिता गुमेट पर से ये प्रापना करता हूँ आसे खबर से में जोगत कली रविंदर परमार की रपोर्ट